हालो गाईज, वेलकम बैक टू माई चैनल, सो गाईज, टूटे और टॉपिक इस फ्रेज, तो गाईज जो हम प्रिविएस वीडियो में हमने पार्ट्स और स्पीच को डिसकस कर लिया था, उसके नाइन अलग लग टॉपिक्स थे उनको डिसकस कर चुके हैं, तो उनकी एक्स कैसे हमें पता चलता है, यह फ्रेज है, उसके बाद हम क्लॉज को डिसकस करेंगे, तो गाईज, कम टू दा फ्रेज, टूटे और टॉपिक इस फ्रेज, ठीक है, तो फ्रेज क्या होती है, ख्रेज क्टी सब्सक्राइं, अजो सब्सक्राइं, तो गाईज, तो डिसके एक नवीक्ता के, प्रेज सब्सक्राइस, टूम टूम टूुलुल टॎ हम और investigateảiेंओीं, तो यह जो आपका complete sense नहीं बनाता है, किसी भी sentence में ठीक है और phrase एक group of word होता है देखिए sentence भी तो group of word होता है लेकिन sentence और phrase में क्या difference होता है कि sentence जो होता है that makes the complete sense वो complete sense बनाता है लेकिन जो phrase होता है that don't make the complete sentence वो कभी भी आपका complete sentence sentence sorry यहां पर does not लिख देती हूँ मैं that doesn't make the complete sense ठीक है वो कभी भी complete sense नहीं बनाता तो आप phrase जो है that is a part of sentence देखिए एक sentence जो होगा उसी का एक part अंदर phrase ही होगा और phrase में आपका subject verb जो agreement होता है न वो जो है वो नहीं रहता है ठीक है वो सारी phrase maximum phrase में आपका जो subject verb का agreement रहता है वो नहीं रहता मतब subject और verb सेम नहीं आएंगे आपके किसी phrase में तो phrase जो होता है वैसे तो वह जैसे हम लग लग तरह की phrases है आगे उसको हम discuss करेंगे तब आप समझ पाएंगे कि phrase क्या होती है आप अभी तो मैं यहीं बतारी हूं कि यह group of word है जिसमें आपका subject भी हो सकता है हम उसको indicate कर सकते हैं लग लग चीजों को object भी हो सकता है प्रेडिकेट के बारे में बताएंगे कि वह क्या होता है और किस तरह से कौन सी phrase में किस तरह से हम बताएंगे कि यह वह वाली फ्रेज है ठीक है तो phrase आपको जर्नली एक चीज याद रखनी है कि phrase is a group of word that does not doesn't make the complete sense वह complete sense नहीं बनाता है but it is a part of a sentence लेकिन वह sentence का एक पार्ट होता है और sentence और phrase में यहीं difference है sentence is also a group of word sentence भी group of word है बट it makes the complete sense जैसे राम is a boy तो राम एक लड़का है तो यह पूरा sentence है group of word है लेकिन वह क्या है एक sense भी बना रहा है कि राम एक लड़का है जैसे मैं लिखूं इन दर रिवर ठीक है in the river that is your phrase यह आपकी एक phrase की example है तो in the river river में क्या तो this phrase doesn't give us any information यह हमें proper information कोई नहीं दे रहा कि क्या information है इसलिए हम इस phrase कहते है यह group of words तो है but it does not provide us a complete information नहीं दे रहा है इसलिए हम इसको phrase कहते है और यह sentence का ही एक part बनेंगे जैसे हम proper पीछे से sentence लिखते आएंगे तो यह sentence का एक part बनेंगे तब ही यह sentence को complete कर पाएंगे ठीक है अब उसके बाद मैं कुछ examples लिख देती हूँ आपकी जैसे first आप example लिख लो the book is on the table book जो है वो table के उपर है ठीक है the book is on the table book क्या है table के उपर है तो अब देखिए book जो है यह तो आपका noun है यह next में पढ़ेंगे कि noun phrase क्या होती है adjective phrase क्या होती है और वो phrase कहते है वो अलग से है लेकिन on the table on the table आपका क्या है phrase है कैसे क्योंकि on the table देखिए on the table में आपका subject verb agreement नहीं बन रहा है table क्या आपका noun ही है ठीक है तो अब वो कह रहा है on the table कोई चीज table के उपर है but we don't know इतने से sentence से आपको ज़्यादा information नहीं मिल रही है सिर्फ यहीं पता चलना है टेबल पर कोई चीज है लेकिन जब हम the book is on the table it means this makes the complete sense and because this is a sentence यह sentence है और इतना सा यह जो बचता है that is your phrase ठीक है यह आपका क्या रहेगा phrase रहेगा अब नेक्स में बोलूँगी this chair is made up of wood यह जो chair है यह किस की बनी है wood की बनी है ठीक है लकडी की बनी है अब देखे इस chair is अब यह जो made up of है न made up of wood that is your यह जो आपका क्या है यह आपका made up of ठीक है made up of जो है यह क्या है आपका phrase है ठीक है made up of क्या है phrase है कि वो उससे बनी है made up of इससे आपको समझ रहे है made up of से नहीं क्यूंकि प्रॉपर इसका कोई हमें प्रॉपर इंफरमिशन नहीं प्रवाइट कर रहा क्या चीज है किस से बनी है सिफ यह लिख्या है कि made up of ठीक है that this phrase this group of word does not give us complete information तो लेकिन अगर हम इसको पूरे sentence में रिलेट करेंगे पूरे sentence बोलेंगे तो इससे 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 complete information about the chair because this chair is made up of the बुट क्योंकि यह जो चेर है यह बुट के बनी है ठीक है तो यह बेटा यह आपके क्या रहे आपकी फ्रेजिस की examples रही है जो general examples है और phrase यह जो आप एक बार फिर से revise कर लेते है जो phrase आपका है that is the group of words है that does not make complete sense in a sentence जो complete sense नहीं बनाता है लेकिन sentence में क्या होता है group of words ही same होते है लेकिन वो हमारे complete sense बनाते है ठीक है उसके बाद subject-verb agreement आता है प्रेजर से की यह आपका phrase है और यह आपकी examples है I hope कि आप understand कर गए होंगे कि phrase का क्या meaning होता है और कौन सी जो group of word है वो phrase होता है ठीक है तो next हम discuss करेंगे kinds of phrases next हम क्या discuss करेंगे kinds ठीक है इसकी है लगसे kinds है बहुत सारी kinds है जैसे first आपकी आजाती है noun phrase second आपकी adjective phrase prepositional phrase ठीक है यह जो phrases है यह हम अलग-अलग तरह से discuss करेंगे adverb phrase भी आती है इसके अंदर आपकी adverb phrase जो आपकी important phrases है वो यह है और भी phrases होती है जैसे infinity phrase होगी ठीक है तो यह हम discuss करेंगे one by one करके next video से हम noun phrase को discuss करेंगे I hope guys कि आप समझ गे होंगे कि what is the phrase and कैसे हमें identify कर पाते हैं phrase और sentence में क्या difference है और यह different kinds of phrase है यह हम कल one by one discuss करेंगे तो tomorrow we will discuss about the noun phrase thank you guys for watching my video okay friends thanks for watching my video if you like my video then please like share and subscribe my channel